अच्छा अगर वीडियो एंड वाश होकी है तो प्लीज एक बार कनफर्मिशन दे दीजे थमजब कर दीजे अच्छा वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना तो करें फिर हमारा अच का शेशन शुरू हेंदिया रच्छा नहीं आख है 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 अजी तखीका जी सरेन हमेंद करदया ती सारे ठीक जाएच्छा कहँगे जलदी देने ये शैसर नो शेर कर दो अच्छा टन्य थोड़े जे कमेंट कातें ते आंदेवंगा जपा पड़ती एं अगरिकल्चर खेटी वड़ी तानू पट त यहां दू कि अध्र दूब बच्छा लें और फिर आपा की कर दें अजया ज़र है तो यह शेर कर दें करी कि लाइसाल जल दी आजो परिया जो आजवाज़ आजवाज़ आज़े लुगाज़ाज़ आज़ाज़ाज़ करो एक हर करो ने फैसजी कि ए विल्कुल को कर्या जल देने चुरू ता एक्ष़ी क्लास लो सारे आहो कर्दो में माजदी इसक्लास चाही करांगी अपा यसोमाना जाके अब सारे इंसेक्ट पैस्ट पारिए जा में किले मकोड़ पढ़ने आपा तो हमारा आद का फर्स्ट कॉश्चन है इन इंसेक्ट रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस थूँ मार्फिजन, ट्यूबल, ट्रेक्या, इंट्रेक्योर्ज या फिर डॉर्सल नर्फ इंसेक्ट कैसे रिस्पायर करते हैं जल्दी जल्दी करो अंसर, क्लास्प इंटिस्ट किया था, हमने अच्छे से ये अच्छा, मार्फिजन ट्यूबल आएगा नहीं, ट्रेक्या, इंसेक्ट की और इनकी ओपनिंग को क्या बोलते हैं जैसे हमारे नॉस्ट्रेलिस होता है तो इनके क्या होता है स्पीरेक्कल्स नहीं, बच्छे, मार्फिजन ट्यूबल कहां से आ जाएगा गल्लत है आप कहां से बी ओप्शन राइट रहेगा हमारा नेक्स्ट कॉश्चन क्या है ओडर ओफ वाइट आंट्स एंड आंट्स इस हैमनोप्टेरा, आइसोप्टेरा या फिर आइसोप्टेरा एंड हैमनोप्टेरा या फिर हैमनोप्टेरा एंड आइसोप्टेरा थोड़ा सा ट्रिक्की कॉश्चन है आंट्स तो है, मतलब दोनों सेम ही होंगे है ना फिर ओडर भी तो एक ही आना चाहिए या लग लग आएगा आइसोप्टेरा, अच्छा, आइसोप्टेरा का मतलब क्या होता है आइसोप्टेरा का मतलब होता है इक्वल, इक्वल विंग्स होंगे और प्टेरा का क्या मतलब होता है विंग्स, है ना तो यह तो आ गया हमारी white ants का ठीक है मैंने माल लिया कि जो हमारा white ants का order होता है वो आई सो प्टेर आएगा white ants को और क्या बोलते हम termides और ants का order क्या होता है ants का order आएगा हमारा hymnoptera तो हमारा right answer क्या रहेगा option c hymnoptera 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 का मतलू क्या होता है hymnoptera membrane like wings हमारा next question order of aphid is aphids का क्या order आएगा हैmiptera आजाएगा orthoptera hymnoptera hymnoptera या फिर thysanoptera hymnoptera था थाएगा थाइजन अप्टेरा किसका order होता है thrips का जिनके क्या होते हैं कौन से wings होते हैं fringed wings यानि के thread like होते हैं और थापtera किसका होता है हमारे ग्रास ओपर का हाइम नों भी निकल गया इसमें ये किसका था हमारा आण्ट का तो रह कौन सा गया option a very good हैmiptera हैmica क्या मतलब होता है half half wings और हैmiptera order के बारे में एक और point है और क्या करता है सबसे ज्यादा जो virus separate होता है यो diseases होते हैं वो इसी के थ्रू होती है हमारा आज का next question है body cavity filled with blood is called hemolymph blood hemocol या फिर ostia एक सोनिया very good तो hemolymph क्या आएगा अच्छा इनके insect का blood भी red color का होता है क्या इसमें red blood cells है वो नहीं होते तो यह या तो colorless ही होगा ठीक है या फिर yellowish color हो का होगा और greenish वो भी जब यह feed करते हैं उसकी वज़े से होता है तो उन्होंने पूछा है body cavity filled with blood तो यही रहेगा हमारा option c homocode और अगर पूछा ज़े blood तो उसको बोलते हैं hemolymph मारा next question trichogramma is very important question अभी NFL का exam हुआ तो उसमें भी आया था है अच्छा एक होते हैं हमारे parasite एक होते हैं parasitoid एक होते हैं predator क्या difference होता होगा इसमें देखो जो parasite होते हैं मतलब दूसरे की body पर रहते हैं और उसको सिर्फ खाते हैं मतलब उसको kill नहीं करते हैं जैसे कि इनकी example क्या आजाएगी जैसे आती है हमारे टेक्स या फिर माइट्स ऐसे तो नहीं के वह मारी देती हैं हाँ वह उसको nutrition लेते रहेंगे तो ultimately वह किल होई जाएगा बट डिरेक्टली वह किल नहीं करते हैं वह हो जाते हैं हमारे लेडी बर्ड बीटल जो रैडिश कलर की होती है उसकी बॉड़ी पर ब्लैक ब्लैक डॉट्स होती हैं तो वह किस पर फीड करती है वह हमारे एफिट को खा जाती है तो फिर परसिटोईड के आगे परसिटोईड जो पहले तो लेट करते मतल्ig उसके उपर रहते हैं और पर उसके बाद एग लेंग कर देतेमां पर एग लेंगे तो जो उसका true होगा वो नूट्रीशन लेता रहेगा और जो उसका अडलट होगा जब वो वड़ा हो जाएगा तो वो यहां से फ्लाई कर जाएगा मतलबू फ्री लिविंग होता है उसका इडल परसेटोइट का और इसका जो हमारा ज़ो नहीं एक परसेटोइट अब ज़ो यहां होता है क्योंकि एक दम से हमारी ट्राइको डर्मा chimney देल करे है यह फंजई नहीं है यह पैरासिटॉइड है ठीक है जो दूसरे के मतलब बॉड़ी पर रहेंगे एग ले करते हैं और उसके बाद जो उनका एडल्ट होता है वो फ्री लिविंग होता है वो उठ जाएगा वहां से और यह किसमें यूज होते हैं जैसे हमारे शुगर के इन बोरर को कंट्रोल करने के लिए एक पेरस्टॉइड होंगे लारवल पेरस्टॉइड होंगे तो यह इनकी प्लासिफिकेशन होती है नेक्स्ट गॉस्टन और थुप टेरा इनक्लीउड और थुप टेरा ओर्डर में कौन कौन आते हैं ग्रास ओपर ही आएगा सिर्फ या फिर लोकस्ट और क्रिकेट भी आएंगे cricket से related एक और question है भी एक इनके जो antenna होते हैं वो sound producing होते हैं Stradolateral एक term होती है इन से related जिसके वज़ों से ये sound produce करते हैं और थोगर के मतलब हो गया straight wings इनके wings कैसे होंगे straight टेरा का मतलब होता है wings very good, हमारे right answer क्या रहेगा option D, all of these our next question larva of coloptera is called grub, nymph, nides या फिर caterpillar मैंने different आपको larva बताये थे आज ही class में हमने discuss किया था तो जो जिन्होंने class लगाई थी उनको तो definitely पता होगा association को like कर दो और डरके नहीं भागना है कि question कैसे question आगे difficult है आपको सीखने हैं तो मिल रहा है ना कुछ आगे आपको काम ही आएंगे किसी भी exam में directly हमारे जो content हम cover कर रहे हैं class में उसमें से directly 10 to 15 question आए थे NFL exam में antopathy में से देख लो कि कितनी important है और बच्चे छोड़ी देते हैं anto को तो जी very good हमारा right answer क्या है grub caterpillar किसमें होता है जो हमारा lepidoptera order होता है और coliptera में कौन कान से आ जाते हैं beetles and weevils और जो हमारा coliptera order है यह most damaging order है चलें आगे next question is young one of orthoptera is called अब orthoptera order के young ones को हम क्या बोलेंगे grub, nymph, nymph, nymph या फिर caterpillar अब आपको यह clear होना चाहिए कि orthoptera order में कौन कौन थे तो उनके young ones को हम क्या बोलते हैं और इन में जो हमारी metamorphosis होती है वो incomplete होती है metamorphosis क्या होता है change in the form मतलब incomplete का मतलब क्या आ गया ag, nymph and adult हमारा जो right answer हैगा वो है option B next question is which of the following pair is not correctly matched अब आपने जो incorrect pair है वो बताना है इन में से कौन आएगा जैसे different indices हैं और उनके vectors दिये हुए है हमने little leaf of brinjal है वो aphid की वज़े से होता है rice dwarf है वो zigzag leaf hopper की वज़े से rice grassy stunt वो green leaf hopper की वज़े से या फिर rice yellow orange leaf hopper वो leaf spot है वो zigzag leaf hopper की वज़े से होता है तो इन में से कौन आएगा जो हमारा little leaf of brinjal है वो किस के थू होता है mycoplasma like organism तो हमारा wrong pair कौन सा हो गया very good हमारा जो रॉंग पेर है वो है option a little leaf of brinjal ठीक है बाकी सारे ठीक हैं उसमें से rice dwarf है वो leaf hopper ही सप्रेट करता है और grassy stunt है वो green leaf hopper ही सप्रेट करेगा our next question is और हाँ मेरा coupon code है AC861 अगर आप कोई भी course purchase कर रहे हो अपने friends को भी बताना है कि AC861 लगाना है to get the maximum discount our next question is Dash is an important major pest species in the complex of pest attacking a crop हमने diseases भी किये थे कि epidemic था, endemic था, pandemic था, sporadic था, तोसी type से हमारे pest होते हैं अब आपने बताना है कि सबसे ज्यादा damaging कौन सा होगा स्पोरेडिक का मतलब क्या होता है जो irregularly अटेक करता है ना irregular intervals पर and damming अगर उसको जो हमारा confined to भी बोलते हैं मतलब वही पर रहता है sonia very good हमारा right answer क्या रहेगा option c keep us most damaging होता है next question flooding of the field will help in control of white gruff, termites, cutworm या फिर all of these flooding क्यों करते हैं हम अगर उसके larva वगहरा है वो नीचे soil में रहते होंगे है ना तांकि वो उपर आ जाएं तो कौन सा pest होगा जिसके लिए हम flooding करेंगे termites आएगा है ना सिर्फ termites बाकी नहीं आएंगे all of these very good हमारा right answer क्या है all of these क्योंकि इनके larva भी हमों soil में फीट करते हैं तो उनके लिए भी हमें flooding करनी पड़ेगी अच्छा white grub के बारे में एक और point हमने discuss किया था और क्या है यह white grub international pest है यह national है और इसके कितनी generation होती है एक साल में यह पूरे साल में एक ही generation होती है इसकी जो हमारे adult होते हैं वो जब rainy season आएगा तब feed करते हैं मतलब leaf portion पर और जो grub होगा वो नीचे रहता है वो नीचे हमारे damage करता है प्लांट की roots को खाता रहता है next question this is also important question destructive insect pest act was passed on 1914, 1920, 1937 या फिर 1968 national one generation very good अभी आया भी था ये question इसका जो right answer हैगा वो है option A, 1914 next question directorate of plant protection, quarantine and storage was established in 1946 with headquarters at Ghaziabad, Faizabad या फिर Faizalabad या फिर Frisabad कहां पर है इसका जो हमारा center है headquarter very good very good हमारा right answer कहा है फरीदाबाद next question vector of rice tungro virus देखो जब हम patho discuss कर रहे थे तो हम क्या करते थे जो भी disease आता था चाहे वो viral disease था तो हम discuss कर रहे किसके through spread होता है कौन सा vector है अब हमने बताना है कि यह vector है और मतलब rice tungro virus है वो कौन spread करेगा कौन सा pest तो जोनों related हैं तो यह पहले भी हुआ हुआ है hopes वो आपको आता होगा तो जल्दी जल्दी कमेंट कर दो rice tungro virus किसके through होता है यह green leaf upper की वेज़ से अब green leaf upper का नाम बताईए क्या आएगा बैमेजियत बागी किसका नाम होता है white fly का यह पहले एफिड और हमारा जो right answer हैगा वो है option D nephotetics viruses very good next question monophagus या फिर absolute pest of rice हमने herbivores के अंडर कितनी बाद डिस्क्स हिया है ना monophagus होते हैं oligophagus होते हैं या फिर polyphagus होते हैं तो आपने rice का बताना है जी right answer हैगा हमारा option B yellow stem borer next question wheat field look as grazed by cattle in case of मतलब वो completely खराब कर देगा और daily updates के लिए मतलब जो भी class का link है वो आपको telegram पर मिलता है तो आप link जरूर जोइन कीजिए हमारा जो टेलिग्राम चैनल है वो है अग्रिकल्चर विद्बत्रा सर जी हमारा right answer क्या रहेगा option A कौन होता है यह army bomb army bomb क्या करता है spin threads form करता है spin threads क्या होते हैं जाले type बना लेता है जिसकी वज़े से वो एक plant से दूसरे plant पर move करता है और adentotermis oasis क्या होता है termite और यह कौन सा था हमारा गुजिया बेवल next question sisemia inference feeds on maize, rice, wheat या फिर all of these अब इसका आपको नाम पता होना चाहिए है न common name क्या होगा जो हमारा sisemia inference है अभी current news भी चल रही है इसके बारे में only maize पर अच्छा इसका common name क्या है इसका common name है pink stem borer या फिर pink borer भी बोल देते हैं stem borer है तो क्या काम होगा इसका ये stem में bore करेगा dead hearts form करेगा और ये तीनों crops में ही मतलब जो हमारा effect है इसके वज़े से आता है वो फाता है फीड करता है उन पर तो हमारा जो right answer हेगा all of these session code fill करेंगे arc next आपने जाना है आपकी favorite course को search करना है कौन सा आपने course purchase करना है ADO purchase कर लो जल्दी जल्दी से और उसके बाद आपने coupon code fill करना है ac861 और अगर फिर भी कोई भी query हो तो आप call कर सकते हो 7710104040 पर और session code जल्दी जल्दी like कर दो और share भी करना और end में comment भी करके जाना है कि आपने कितने questions थे वो right थे आपके कितने marks बने हैं so thank you कली सी time मिलेंगे 4 बजे thank you so much कर दो कर दो